Brought to you by My 11 Circle. Win second prize 1 crore. Download now.
तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका sports tak में। Morning UPDATE में मैं शाजिया अब्बास आपके सामने हाजिर हूं सारी खबरें लेकर। आ, कल Chennai Super Kings और Gujarat Titans के बीच में पहला मैच खेला गया और Gujarat Titans डिफेंडिंग चैंपियंस को इस मैच में पांच विकेट से जीत मिली। पहले बल्लेबाजी करते हुए Chennai Super Kings ने 178 रन बोर्ड पे लगाए और जब Gujarat Titans की बात आई तो 19.2 ओवर्स में उन्होंने ये टारगेट अचीव किया और प्लेयर ऑफ the match रहे राशिद खान, जिस तरह से उन्होंने गेंदबाजी की और तीन बॉल पे 10 रन बना के टीम को जीत भी दिलाई। इसके बाद बात कर लेते हैं MS Dhoni की, कप्तान Chennai Super Kings की। उन्होंने पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन पार्टी में क्या कुछ कहा, उन्होंने कहा कि हमें मालूम था कि ड्यू जो है रहेगा और लेकिन हम बैटमैनशिप में थोड़ा और बेहतर कर सकते थे। उन्होंने ऋतुराज गायकवाड़ की जो है तारीफ की है। उन्होंने कहा कि वो काफ़ी शानदार थे, जिस तरह से he times the ball well and he is a pleasure to watch. जिस तरह से वो बॉल को टाइम कर रहे थे बिल्कुल शानदार था और उनको बल्लेबाजी करते देख बिल्कुल आ, मज़ा आ रहा था। The way he picks his options it is pleasing to watch. और जिस तरह से वो अपने ऑप्शंस पिक करते हैं बहुत अच्छा लगता है उनको देखकर। इसके बाद एक और डेब्यूटांट थे जो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगे, वो थे राज हंगरगेकर। उनको लेकर भी MS Dhoni काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस थे। उन्होंने कहा उनके पास पेस है और टाइम के साथ वो और बेहतर होते जाएंगे। इसके अलावा उन्होंने कहा कि बॉलर्स भी जो हैं धीरे धीरे बेहतर होते जाएंगे। No ball is something that is in your control. No ball जो है आपके कंट्रोल में है, so you need to work on that. तो आपको जो है उस पर काम करने की ज़रूरत है। इसके अलावा शुभमन गिल की बात करते हैं, अच्छी शुरुआत दी उन्होंने Gujarat Titans को। उन्होंने कहा काफ़ी अच्छा लग रहा था लेकिन डिसअपॉइंटेड हूँ कि मैं जो हूँ गलत टाइम पर आउट हो गया। इसके अलावा Hardik Pandya की बात करते हैं। पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में Hardik Pandya आए, उसके अलावा पोस्ट मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी Hardik Pandya आए। एक एक करके बात करेंगे कि किन किन मुद्दों पर उन्होंने बात की। आ, सबसे तो आ, पहले बात कर लेते हैं कि गेम को लेकर जिस तरह से टीम को जीत मिली उससे काफ़ी ज़्यादा खुश नजर आए। उन्होंने कहा we did put ourself in a difficult situation, हमने अपने आप को एक डिफिकल्ट सिचुएशंस में ज़रूर रखा था, लेकिन जिस तरह से आ, राहुल आए और राशिद आए उन्होंने अच्छा किया। और we were happy at the mid innings because at one point they look like getting 200। जिस तरह से सी एस के बल्लेबाजी कर रही थी ऐसा लग रहा था कि वो 200 रन बनाएंगे, तो हमने जो मिड इनिंग्स में जिस तरह से उनको कंट्रोल किया, विकेटें लेकर उनको रोकने की कोशिश की, वहां पर टीम ने अच्छा किया। But we got those couple of wickets to pull things back, और जो विकेटें हमने ली उससे चीज़ें काफ़ी बेहतर हुई। Having this impact rule makes my job difficult. Impact rule के जो नए नियम हैं उस को लेकर भी Hardik Pandya ने कहा कि मेरे जॉब को थोड़ा सा डिफिकल्ट बना देता है।
I have too many options, मेरे पास काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस हैं and because of this someone will bowl less, और इसी कारण जो है एक गेंदबाज जो है कम गेंदबाजी करता नजर आएगा। This game I realise bowling hard length was the way to go and that's why Alzarri bowl late. Having Rashid is a real asset. जिस तरह से राशिद ने पूरे गेम में अपना प्रदर्शन दिखाया है बल्ले से और गेंद से, उसे काफ़ी इंप्रेस लगे हार्दिक और उन्होंने कहा है कि टीम के लिए एक एसेट है Rashid Khan. He will give you wickets and give you runs late down the order as well. इसके अलावा उन्होंने कहा but today my shot and Shubman shot wasn't the best. जिस तरह से शुभमन आउट हुए और जिस तरह से मैं आउट हुआ वो शॉट बिल्कुल सही नहीं था। We need to do better to ensure we don't put the responsibility on these guys lower down the order. और ये चीज़ें हमें श्योर करनी है कि हम रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है निचले पिछले जो बल्लेबाज है उन पर ना डालें। इसके अलावा Hardik Pandya प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए और जिस तरह से टीम को जीत मिली उन्होंने कहा इस जीत से भी हम सीख सकते हैं, लेकिन अगर हम हार भी जाते तो इन हार से भी हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती। इसके अलावा जिस तरह से Kane Williamson कल फील्डिंग करते हुए बाउंड्री पर इंजर्ड हुए थे, उनको वापस लेके जाया गया था, उनकी इंजरी पर जो है Hardik Pandya ने UPDATE दिया है। क्या कुछ कहा है उन्होंने? कहा है कि मैंने आ, मैसेज किया है केन को और I don't know about the update, update जो है मुझे ज़्यादा पता नहीं है, मैंने उनको अभी मैसेज किया है, वो स्कैन के लिए गए हैं और जब वापस आएंगे स्कैन के बाद डॉक्टर्स उनको चेक करेंगे, तब हम आपको बता पाएंगे कि एग्जैक्टली क्या सिचुएशन है केन की इंजरी को लेकर। Right now there is no time frame, लेकिन अभी फिलहाल कोई टाइम फ्रेम नहीं है और कि क्या उनको एग्जैक्टली हुआ है हमें ये ज्ञान नहीं है। ये ज़रूर पता है कि नी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, लेकिन ये प्रॉब्लम कितनी सीरियस है और कितना टाइम लगेगा इसके बारे में हमें अभी फ़िलहाल कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, ऐसा हार्दिक ने कहा। इसके अलावा उनसे ये भी पूछा गया कि जिस तरह से Gujarat Titans को डिफेंडिंग चैंपियंस है, पहले मैच में जीत मिली है तो ट्रॉफी के पास पहुंचेंगे, तो उन्होंने कहा कि हम इतना ज़्यादा प्रेशर लेते नहीं हैं, फोकस यही है गेम बाय गेम जाना, और अगर आप ज़्यादा प्रेशर लेंगे तो वो टीम के लिए अच्छा नहीं रहेगा, हमारी टीम उस तरह से ऑपरेट नहीं करती है। इसके अलावा ऋतुराज गायकवाड़ से भी काफ़ी इंप्रेस लगे ना Hardik Pandya, और उन्होंने ये भी कहा कि इंडिया के लिए खेलते हुए काफ़ी ज़्यादा वंडर्स करेंगे ऋतुराज गायकवाड़। इसके बाद Stephen Fleming सीएसके के कोच आए, उन्होंने ये भी बताया कि क्या Ben Stokes कब जो है गेंदबाजी करने के लिए तैयार होंगे। उन्होंने ये कहा है कि वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरह से प्रोग्रेस कर रहे हैं और एक अच्छा टाइम था जब उन्होंने लास्ट टेस्ट मैच खेला था और यहाँ आने से पहले, और कुछ मेडिकल चीज़ें भी उन्होंने अपने नी में की हैं, medical work. So we want to make we want to do the right thing by making sure That he is hundred percent ready to go. हमें बिल्कुल श्योर होना है कि वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रेडी हैं। He is not there yet and that includes bowling form, लेकिन वो वहाँ अभी तक नहीं पहुँचे हैं जिसमें बॉलिंग भी इंक्लूडेड है। So we are working closely with him, तो हम उनके साथ बिल्कुल क्लोजली वर्क कर रहे हैं। He is making a very good progress और काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस जो है Ben Stokes का उस एरिया में अभी फ़िलहाल चल रहा है। Very happy with what he has done so far, और जो अभी तक उन्होंने किया है उससे हम काफ़ी ज़्यादा खुश हैं। I think he feels very positive about the progress that he has made. इसके अलावा अगर वो, uh, वो गेंदबाजी करते हैं तो टीम के लिए एक अच्छा एडिशन होगा। इसके अलावा uh, फटाफट बता देते हैं कि कल मुंबई इंडियंस ने फाइनली जसप्रीत बुमराह का रिप्लेसमेंट अनाउंस किया है, वो है संदीप वॉरियर। इससे पहले संदीप वॉरियर जो है आपको बता देते हैं के के आर और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के साथ आ, खेले हुए। माफ़ करिएगा, इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि अभिषेक पोरल जो है दिल्ली कैपिटल्स ने उनको ऋषभ पंत के रिप्लेसमेंट के तौर पर भी अनाउंस किया है। तो दो रिप्लेसमेंट्स आए हैं। मुंबई इंडियंस ने जसप्रीत बुमराह के रिप्लेसमेंट के तौर पर संदीप वॉरियर को टीम में जगह दी है और दिल्ली कैपिटल्स ने ऋषभ पंत के रिप्लेसमेंट के तौर पर अभिषेक पोरल को जो है टीम में जगह दी है, जो कि आपको sports tak ने कई दिन पहले ही इसकी जानकारी दे दी थी। आगे की खबरें हम ब्रेक के बाद लेंगे और सारी खबरें आपको बताएंगे कि क्या-क्या खबरें हैं, लेकिन अभी फिलहाल एक ब्रेक का वक्त है।
चैलेंज करना कोई बड़ी बात नहीं है, वो तो हर कोई करता है, लेकिन ललकारना हर किसी के बस की बात नहीं। तो तैयार हो जाइए लड़कियों की ललकार के लिए। Five cities, five teams, unlimited passion और एक चैंपियन। क्या आप तैयार हो? बनाएं अपनी टीम सिर्फ My11circle पर।
This game may be habit forming or financially risky. Play responsibly.
स्वागत है ब्रेक के बाद। जो कुछ खबरें बची थी वो एक एक करके हम लेंगे। सबसे पहले आपको बता देते हैं किस तरह से जहीर खान Hardik Pandya से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड हैं। जिस तरह से Hardik Pandya जो है गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों करते हैं और उनका मानना है कि बहुत कम खिलाड़ी हैं जो कि ऐसा कर पाते हैं और एक आइडियल Impact Player हैं Hardik Pandya. जिस तरह से नीचे आके बल्लेबाजी करते हैं पांचवें या छठे पोजीशन पे, ज़्यादा ओवर्स नहीं होते हैं उनके लिए, फेस करने के लिए ज़्यादा गेंद नहीं होते हैं, लेकिन आके वो फटाफट रन्स बनाते हैं। इसके अलावा गेंदबाजी की अगर बात की जाए तो वो किसी भी फेज़ में आके गेंदबाजी करते हैं और अच्छा प्रदर्शन करते हैं और ऐसी चीज़ें हर एक प्लेयर में नहीं होती हैं। इसके अलावा MS Dhoni की बात करते हैं। Impact Player को लेकर MS Dhoni ने अपना वर्डिक्ट दिया है और उनका मानना है कि ये एक लग्जरी है। उन्होंने कहा it's a luxury to have the impact player, it becomes slightly easier to make the decision because you can use it at any time. एक और इसको आप कभी भी यूज कर सकते हैं। Influence of allrounder has become slightly less because of the rule, और उनका ये मानना है इसके कारण जो इन्फ्लुएंस ऑलराउंडर का होता है वो कहीं ना कहीं कम हो गया है। इसके अलावा बात कर लेते हैं Virat Kohli की। Virat Kohli ने एक इवेंट के दौरान लोगों को, स्टूडेंट्स को जो है एक बड़ी सलाह दी है। उन्होंने कहा है कि अगर आप अपने cricket या sports करियर को लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस है तभी आप उसको एज अ करियर लेके जाइए, लेकिन अगर आप उसको सीरियसली नहीं ले रहे हैं तो आप अपने स्टडीज़, अपने पढ़ाई पे फोकस करिए। इसके अलावा दो तीन खबरें और हैं वो आपको बता देते हैं। जी हाँ, श्रीलंका की बात कर लेते हैं। जो डायरेक्ट वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन की जो है उनके सपने ख़त्म हो चुके हैं। कल न्यूजीलैंड ने श्रीलंका को छः विकेट से थर्ड और फाइनल ओडीआई में हराया और जो सीरीज़ है अपने नाम कर लिया है। इसके साथ ही एशिया के एशियन साइड श्रीलंका के जो चांसेस थे डायरेक्टली क्वालिफाइंग इस वर्ल्ड कप के लिए वो ख़त्म हो चुके हैं। इसके अलावा PCB की बात करते हैं, पाकिस्तान cricket बोर्ड। काफ़ी खबरें आ रही थी कि पाकिस्तान cricket बोर्ड जो है चाहता है कि 2023 वर्ल्ड कप जो है पाकिस्तान के लिए न्यूट्रल वेन्यू पे खेला जाए। उन्होंने इस पूरे क्लेम को रिफ्यूट किया है और PCB चेयरमैन नजम सेठी ने इसको लेकर कहा है, at no stage during Thursday's media interaction did I give any reference to the ICC or made any remarks on the ICC Men's Cricket World Cup, which is scheduled in October. This matter has not been mooted or discussed at any ICC forum so far. तो उनका कहना है कि ये जितनी भी क्लेम्स जो मीडिया में आ रही हैं वो बिल्कुल भी सही नहीं है। इसके अलावा बात कर लेते हैं Imran Khan की। BCCI को लेकर Imran Khan ने बड़ी बात कही है। उनका कहना है कि इंडिया और पाकिस्तान के जो रिलेशनशिप हैं वो अनफॉर्चुनेट हैं और there is a lot of arrogance in the way India now behaves in the cricketing world as a super power. उनको लगता है कि इंडिया के इंडिया में काफ़ी ज़्यादा एरोगेंस है, जिस तरह से क्रिकेटिंग पावर है उनके पास, वो सुपर पावर बनी हुई है because of their ability to generate a lot of fund more than any other country. I think they almost dictate now as a sort of the arrogance of a super power who they should play and who they shouldn't. तो ये Imran Khan का मानना है। इसके अलावा Rashid Latif ने भी इन BCCI और PCB के रिलेशनशिप के ऊपर कहा है। उनका कहना है कि PCB जो है वो ऑफिशियली BCCI के डिमांड्स के आगे झुक चुकी है और now they can say whatever they want in media, it does not matter. वो जाके मीडिया में कुछ भी कह सकते हैं, आ, लेकिन ये चीज़ें अब मैटर नहीं करती हैं। Josh Hazlewood की बात करें, अच्छी खबर ये है कि 14 अप्रैल तक वो IPL में आपको नज़र आएंगे और थर्ड वीक ऑफ अप्रैल में वो आपको खेलते नज़र आ सकते हैं, ऐसा उन्होंने अपनी जानकारी दी है। इसके अलावा रिकी पॉन्टिंग की बात करते हैं, उन्होंने दो टीमें बताई हैं जो आगे IPL में अच्छा कर सकती हैं। उसमें उन्होंने बताया है राजस्थान रॉयल्स और Gujarat Titans का नाम लिया है, जो कि लास्ट सीजन भी काफ़ी ज़्यादा उन्होंने अच्छा किया था। इसके अलावा अगर ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की बात की जाए तो all all India football federation AIFF ने केरला ब्लास्टर्स जिस तरह से उन्होंने बेंगलुरु एफसी के खिलाफ जो आईएसएल का एलिमिनेटर मैच था उसे फॉरफीट किया था, उसकी सज़ा उनको मिल रही है और एआईएफएफ ने एक जो है चीज़ें अनाउंस की हैं और एक फ़ाइन लगाया है चार करोड़ का केरला ब्लास्टर्स पर। इसके अलावा उनके कोच को भी 10 मैच के लिए बैन किया है and a fine of five lakhs has been imposed on the coach as well. तो बड़ी बात है ये, uh, जिस तरह से केरला ब्लास्टर्स पर फाइन जो लगाया गया है एआईएफएफ द्वारा। इसके अलावा साउथ अफ्रीका और नीदरलैंड्स का भी मैच खेला गया और साउथ अफ्रीका ने नीदरलैंड को इस मैच में आठ विकेट से मात दे दी है। तो जाते जाते आपको बता दें कि IPL का सीजन स्टार्ट हो चुका है। गुजरात डिफेंडिंग चैंपियंस ने जीत से शुरुआत कर ली है। आज डबल धमाका होने वाला है। उस डबल धमाके के लिए आप भी हो जाइए तैयार। माई इलेवन सर्कल पे अपनी टीम बनाकर आप खेल सकते हैं सारे मैचेस। आप देखिए Second Prize अगर वन करोड़ है तो सोचिए फर्स्ट प्राइज क्या हो सकता है। आप इतने सारे आपके पास कॉन्टेस्ट होते हैं खेलने के लिए, आपके पास एक मौका है एक ब्रांड न्यू आईफोन 14 जीतने का भी। जी हाँ, ज्वाइनिंग बोनस भी है, 1500 ज्वाइनिंग बोनस है, उसका फायदा उठाइए। इसके अलावा 20% एक्स्ट्रा कैश है, उसके लिए आपको यूज़ करना होगा Coupon Code SPORTSTAK। तो बिल्कुल भी देर मत करिए क्योंकि IPL का सीजन हो चुका है स्टार्ट और इसका फायदा उठाइए। आज डबल धमाका होने वाला है दोनों मैचेस में। आप अपनी टीम बनाइए और जीतिए लाखों के इनाम। Second Prize वन करोड़ है तो सोचिए फर्स्ट प्राइज क्या होगा। अभी के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए sports tak ऐप।